किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। किसान साथियों, आपको याद होगा एक से सवा साल पहले मैं इस गांव में आया था। इस गांव का नाम है चंदना कोली। ये देवबंद के पास में है और तलहेड़ी से लगभग पाँच किलोमीटर की दूरी पर है। यहाँ एक मेरे मित्र हैं धर्मवीर सिंह जी, जो कस्टम ऑफिसर रह चुके हैं और उन्होंने एक बहुत ही सुंदर बाग बनाया हुआ है। तो मेरा यहाँ पर आना काफ़ी दिनों से ड्यू था और आज समय मिला है तो मैं आया हूँ इनके पास शाम को। आज रात को यहीं रुकूँगा और सुबह को भी यहाँ पर वीडियो बनाऊँगा। आइए मैं आपको मिलवाता हूँ धर्मवीर सिंह जी से और उनसे ये भी पूछूंगा कि आपने इस बाग को कैसे डेवलप किया है, कितने साल का बाग है और इसमें क्या-क्या पौधे हैं। किसान साथियों, धर्मवीर सिंह जी एक बहुत पढ़े लिखे इंसान हैं और केमिस्ट्री बेसिकली इनका विषय है, केमिस्ट्री के आदमी हैं। तो इन्होंने जैविक अपनाया है अपने खेतों में। वैसे तो जैविक पर आजकल बहुत धंधा होता है और मैं इनके बाग में आपको अमरूद भी दिखाऊंगा, कितने साल के पेड़ हैं वो भी दिखाऊंगा। तो चलिए चर्चा शुरू करते हैं। धर्मवीर सिंह।
मैं धर्मवीर सिंह हूँ। ये हमारे मित्र हैं डॉक्टर अनिल कुमार अनिल कुमार त्यागी जी। ये एक सवा साल पहले यहाँ पर आए थे और मैंने रिक्वेस्ट किया तो फिर इन्होंने सेकंड विजिट यहाँ पर किया है। और मैं तो 2013 में मुंबई से रिटायर हुआ था, पर वहाँ पर मैं दो साल रहा। उसके बाद में फिर मैं यहाँ पर शिफ्ट कर लिया था इंदिरापुरम में। वहाँ से मैं इसका लुक आफ्टर करता हूँ। यहाँ पर जो हमने बाग तैयार, लीची और अमरूद का बाग है ये मेन। इसमें जो है ना तीस बाई तीस पे लीची लगा रखी है और पंद्रह बाई पंद्रह पे अमरूद लगा हुआ। अमरूद की तीन वैरायटी हैं, ललित है, श्वेता है, इलाहाबाद सफ़ेदा है।
धर्मवीर जी, आप हमें ये बताइए कि आपको ये इतने अच्छे पद से रिटायर होकर आपके बच्चे सेटल्ड हैं, तो आपको गांव में आने की और ये करने की क्यों सूझी और आपने इसे किस तरह से मूर्त रूप?
हाई स्कूल करने के बाद मैं सहारनपुर से बीएससी किया, फिर मुजफ्फरनगर से मास्टर डिग्री इन केमिस्ट्री किया। मैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का आदमी हूँ। उसके बाद में मैंने central revenue chemical service join किया, जो central board of excise and custom के अंदर में आती है। वहाँ से मैं केमिकल एग्जामिनर ग्रेड वन पे, जो डिप्टी कमिश्नर कस्टम्स में होते हैं, इक्विवेलेंट पोस्ट पे मैं रिटायर हुआ। रिटायरमेंट के बाद में ये हमारा सात एकड़ का यहाँ पर वो थी, फार्म था, नहीं वो से उसमें दूसरा पॉपुलर वगैरह लगा रखा था। ये पहले से मेरा मन था कि एक यहाँ पर बहुत अच्छा बाग तैयार करूँ, तो उसी के लिए सब तैयारी 2015 से चालू किया था। और ये 15 अगस्त 2016 को हमने ये इसमें लीची, अमरूद और बाकी दूसरे फल भी लगाए हुए हैं रोज़ के दोनों साइड में। और ये तीन साल से इसमें कोई भी केमिकल फर्टिलाइज़र वगैरह बिल्कुल नहीं डाला।
इसमें हम जो है पूरे उसमें वेस्ट डिकम्पोजर सॉल्यूशन चलाते हैं, जीवामृत, घन जीवामृत, जैविक कीटनाशक, इन्हीं से सब पेड़ों को तैयार कर रहे हैं और उसको माइक्रो न्यूट्रिएंट वगैरह देते हैं, फॉयलर स्प्रे करते हैं ज़्यादा। और पेड़ों की पेड़ जितने भी फलों के पेड़ हैं बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है इनकी। और बहुत ज़्यादा केमिकल फर्टिलाइज़र तो किसी भी किसान को यूज़ नहीं करना चाहिए, उसमें ज़्यादा लागत भी आती है और जो ना उसकी आपकी ज़मीन भी ख़राब होती है और जो ना आपकी धीरे धीरे जो ना वो फसल भी उसमें और ज़्यादा केमिकल मात्रा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत पड़ती रहती है।
धर्मवीर जी, एक सवाल बताइए मुझे, एक चीज़ का जवाब दीजिए। जब आपने जैविक करने का सोचा तो जैविक में आप जो सूक्ष्म तत्व हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं, उनकी पूर्ति किस प्रकार करते हैं? उसके लिए जो आप कंपोस्ट खाद बनाते हैं उसे किस प्रकार बनाते हैं और कितनी बार करते हैं? अभी आपने एक शब्द यूज किया फाइलर स्प्रे, तो ये बताइए फाइलर स्प्रे किसका है और जो सूक्ष्म तत्व है उनकी पूर्ति किस प्रकार?
दो तरह से होता है इसमें, एक तो आप कंपोस्ट खाद ले लीजिए और कंपोस्ट खाद लेने के बाद में मैं पूसा से, पूसा इंस्टीट्यूट से ये जितने भी जीवाणु कल्चर हैं, आपका ट्राइकोडर्मा है, एसिटोबैक्टर है, एजिटोबैक्टर है, सुडोमोनास है, वहाँ पर आ, मेरे काफ़ी परिचित हैं, मैं उनके यहाँ से लेके भी आता हूँ और अभी जा नहीं पाया जो लॉकडाउन की वजह से, तो उनसे रिक्वेस्ट किया तो उन्होंने बाई पोस्ट भी भेजा। तो उसमें कंपोस्ट खाद में ये सब चीज़ें मिला के फिर वो मैं खाद तैयार करता हूँ और उसको साल भर में दो बार इनमें डालता हूँ। उसके बाद में जो माइक्रो न्यूट्रिएंट हैं उनकी उसके लिए एन पी के कंजोर्टियम को आप जो ना जिस टाइम में कभी खेत की जुताई करें उस टाइम में आप जो ना उसकी मिट्टी में मिला के या देसी खाद में मिला के स्प्रे कर सकते हो, फिर पानी दे दो उसमें। और ऊपर में जो फॉयलर स्प्रे हैं बहुत अच्छे अच्छे माइक्रो न्यूट्रिएंट आ रहे हैं और उसमें आप अगर थोड़ा सा पेड़ की ग्रोथ कम है तो ऐसा नहीं मैं केमिकल फर्टिलाइज़र के बिल्कुल ख़िलाफ़ नहीं हूँ, पर ज़मीन में कम यूज करो, उसको फाइलर में ज़्यादा यूज करो। जैसे आप है ना बावन चौंतीस करके एक वो है आता है जिसमें नाइट्रोजन नहीं होता, पोटास और फास्फेट होता है, उसमें आप माइक्रोन्यूट्रिएंट मिला दो। इफ़को के भी आते हैं प्रोडक्ट, जैसे इफ़को का सागरिका बहुत अच्छा है, वो लिक्विड फॉर्म में आता है। आप जानते हो कि बायोवीटा वो पीआई कंपनी बनाती है और सागरिका का लिक्विड जो ना ये इफ़को बनाता है। दोनों के सेम कंपोजिशन है, रिजल्ट दोनों के बराबर हैं, कॉस्ट आधी है इफ़को प्रोडक्ट की, मैं वो यूज करता
धर्मवीर जी, जो मैंने देखा है नींबू में और अमरूद में दो सूक्ष्म तत्व बोरोन और जिंक, इनकी बहुत आवश्यकता पड़ती है।
इनकी पूर्ति आप किस प्रकार करते हैं जैविक खाद?
इसमें ऐसा है, देखो बोरोन का अगर आपको ज़्यादा कमी लग रही है तो बोरोन चिलेटेड फॉर्म वाला बोल आप फॉइलर स्प्रे में यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद में बाकी जो ये सागरिका लिक्विड आता है उसमें जो जितने भी जिंक हैं, कॉपर हैं, मैग्नीज है, मैग्नीशियम है, जितने भी पोषक तत्वों की पौधे को ज़रूरत पड़ती है वो सभी उसमें होते हैं। उससे बहुत बहुत अच्छी पूर्ति हो जाती है और ग्रोथ भी बहुत अच्छी चलती है। और अगर किसी ने आम का बाग लगा हुआ है उस टाइम में उस जो लोग बाग लोग बाग जो है ना कुल्टार यूज़ करते हैं बाग लेने वाले, उसको मना करो, आप कुल्टार मत डालो, हम आपको अल्टरनेट बताएंगे उसका। वो तो उस टाइम में फॉयलर में फॉयलर स्प्रे जिस टाइम में बोर आना शुरू होता है उस टाइम में आप ना सागरिका का ये लिक्विड जो है ना वो स्प्रे कर दो आप, उससे आपकी जो है ना बहुत अच्छी फ्रूटिंग आएगी, बहुत अच्छा फल आएगा, फल का साइज भी बड़ा होगा। और नीचे में आप अपनी दूसरी जो खाद है उनको यूज करते हैं।
अभी आपने सागरिका पर बहुत जोर दिया। इन्होंने बताया कि बायोवीटा भी एक आता है जिसका केमिकल कंपोजिशन और सागरिका का दोनों का समान है, लेकिन जो आपकी सागरिका है उसकी जो कीमत है वो बायोवीटा से आधी है। एक तो आप इस चीज़ को ध्यान में रखें जब भी बाज़ार में जाए। दूसरी चीज़ मैं ये पूछूंगा कि मुझे ये लगा आपकी बातचीत से कि सागरिका का हमें प्रयोग काफ़ी करना चाहिए, ज़मीन में भी करते हैं और फाइलर स्प्रे में भी करते हैं। तो ज़मीन में किस टाइम करेंगे और फाइलर स्प्रे में किस टाइम करेंगे जो हमें लाभदायक होगा, ये भी बताइए ताकि किसान इसे उसी प्रकार से करे।
जो सागरिका ग्रेन्यूल फॉर्म में आती है उसको तो जिस टाइम में आप ये जीवाणु कल्चर वाला खाद, कंपोस्ट खाद आप मिलाओ, उस टाइम में ही आप सागरिका सागरिका के ग्रेन्यूल या तो खाद में मिला लो या अलग से पहले डाल दो, फिर आप उसमें ये वाला जीवाणु कल्चर वाला खाद डाल दो।
कितनी मात्रा में?
वो तो एक पेड़ में जैसे मान लिया छोटा पेड़ है तो पचास ग्राम पड़ जाएगा, बड़ा पेड़ है तो डेढ़ सौ दो सौ ग्राम से ज़्यादा बिल्कुल नहीं डालना आपको, डेढ़ सौ ग्राम भी बहुत होता है, डिपेंड।
नहीं, उसमें जो हम खाद में अगर मिला दें, कंपोस्ट में मिला दें।
हाँ, उसमें मिला के डाल दो। वो तो ये है कि आपके उसमें ज़मीन में जाना चाहिए, किसी भी रूप में चले जाओ, खाद में मिला के डाल दो या पहले रिंग बना के आप जो ना पहले सागरिका डाल दो, ऊपर में आप केमिकल वो जो ना जो जीवाणु कल्चर वाला खाद है वो डाल दो। और उससे मैं और अगर किसी ने वेंचुरी लगा रखी है तो वेंचुरी से जो ना एक तो वेस्ट डिकम्पोजर सॉल्यूशन भी आप चलाते रहो। वो मैं इसको तीन साल से चला रहा हूँ। ये ज़मीन इतनी अच्छी हो गई, इसमें इतना केचुआ बन गया कि बहुत पोरस ज़मीन हो गई। जिस टाइम में इसमें बाग लगा था ये बहुत हार्ड ज़मीन थी, इसमें पोरस होने की वजह से कितना भी बरसात हो जाएगा वो छः घंटे से ज़्यादा पानी खेत में रुकता नहीं है इसमें। और उसके अलावा जो ना जीवामृत भी जब आप बनाओ, जीवामृत में भी आप वेस्ट डिकम्पोजर सॉल्यूशन मिला लो। और जीवामृत अगर घन जीवामृत बनाओगे तो उसमें तो वो गुड़, बेसन और गौ गौमूत्र या पशुमूत्र को डाल के बनाओ उसका।
सर, सागरिका का जो स्प्रे करेंगे, फॉइलर स्प्रे, वो किस किस समय लाभदायक है, कितनी मात्रा?
हाँ वहाँ वो सागरिका का फॉइलर स्प्रे तो एक्चुअली में जिस टाइम में प्री फ्लोरिंग स्टेज आती है, एक तो उस टाइम में कर दीजिए आप। दूसरा जो है ना, जिस टाइम में आपका वो फल हल्का छोटा बनना शुरू हो जाए उस टाइम भी डालेंगे तो वो उसके साइज़ को भी बढ़ाएगा और उसकी यील्ड को भी बढ़ाएगा। हाँ
फ्लावरिंग से मतलब है कि जब कलियों से फ्लावर बनने वाले हों, फूल आने वाले, फूल नहीं बने हैं, कलियां आ चुकी हैं।
हाँ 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 जैसे जैसे जै, हाँ जैसे आम में है, आम का बोर आना शुरू हुआ तो उस टाइम में आप कर दो।
हाँ,
जिस टाइम में आ, आप बोर आ रहा है उस टाइम में आप उसको कीजिए, बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे, कुलटार से भी बढ़िया रिजल्ट आएंगे।
चलिए साथियों,
मैं मेन ये और दूसरी जो ना सबसे ज़रूरी है कि आपने ज़मीन की आप सॉइल टेस्टिंग ज़रूर कराएं। सॉइल टेस्टिंग कराने से आपको ये मालूम पड़ जाएगा कि एक्चुअली में आपकी ज़मीन की पीएच वैल्यू कितनी है, कार्बन कितना है, आप उसमें कौन से एनपीके की कितनी रिक्वायरमेंट की ज़रूरत है, माइक्रोन्यूट्रिएंट की किसकी ज़रूरत है। जब भी टेस्टिंग कराओ अच्छी लैब से कराओ जिससे पूरा डिटेल में मालूम पड़ा। जैसे कार्बन का बहुत ज़रूरी होना, अगर किसी ज़मीन में कार्बन पॉइंट नाइन या वन हो जाती है तो वो सबसे बेस्ट ज़मीन मानी जाती है।
साथियों अभी हम सुन रहे थे धर्मवीर सिंह जी को और इन्होंने काफ़ी महत्वपूर्ण बातें बताई जो सारांश में मैं आपको बताता हूँ। अगर आप जैविक खेती करना चाहते हैं और जैविक अपनाना चाहते हैं तो ऐसा नहीं है कि आज आपकी ज़मीन केमिकल है और कल आप जैविक से शुरू कर देंगे। इसके लिए आपको तैयारी करनी पड़ेगी, अधिक से अधिक कंपोस्ट का प्रयोग करना पड़ेगा और उसे करने से पहले आप अपनी ज़मीन का टेस्ट जरूर कराइए। आप उसमें अधिक कंपोस्ट डालिए, वेस्ट डिकम्पोजर का लगातार प्रयोग करिए। जैसा कि मैं भी पहले बताता रहता हूं कि एक एकड़ में एक हज़ार लीटर से लेकर पाँच हज़ार लीटर तक आप नीचे दे सकते हैं। ज़मीन भुरभुरी होगी, ज़मीन में हवा का संचार होगा, चूँकि केचुए अपना कार्य करते रहते हैं। दूसरी चीज़ है कि इसमें जो सूक्ष्म तत्व है वो इन्होंने बताए हैं कि बहुत सारे हैं जो कि जैविक हैं, एजिटोबैक्टर है, एसिटोबैक्टर है, और जो मैंने बोरोन कहा था कि बोरोन अगर आपको दो तरह से है, केमिकल भी ले सकते हैं, नहीं तो एक बोरेक्स पाउडर आता है, बोरेक्स सुहागा आता है, उसको भी आप गर्म पानी में घोलकर उसको भी कर सकते हैं, बोरिक एसिड जिसे बोलते हैं।
हम्म हाँ, बोरी बोरिक एसिड में
जहां चाहा वहां रहा, लेकिन आपको मन बनाना है और एकदम से आप केमिकल को जैविक में नहीं कर सकते, कम से कम तीन साल।
तीन साल लगेंगे।
ये उतना ही सत्य है जितना कि शराब के एक जो जिसको शराब की लत लगी हुई है उससे कह देंगे कल से तुम शराब छोड़ दो।
उसी तरह से ज़मीन का हिसाब है कि आपको धीरे धीरे करके आप उसको लाइए और तीन साल बाद जैविक में ही परिवर्तित हो जाएगी और आपकी जो जब जैविक हो जाएगी तो आपके फलों का स्वाद बन जाएगा। मैंने ये सुना है कि इनके आसपास जितने भी बाग हैं तो जो अमरूद लेने वाले हैं वो इनके बाग का अमरूद प्रीफर करते हैं। किसान साथियों, इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।